Hello friends, welcome to SKP live study official YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Maharashtra state board six standard science chapter number two the living world के बारे में। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। Chapter number two the living world. Living things and non living things, इनका सबसे पहले हम मीनिंग जान लेते हैं। लिविंग थिंग्स मतलब ऐसी चीज़ें जिनके अंदर में जान होती है और नॉन लिविंग थिंग्स जिनके अंदर में जान नहीं होती, जिन्हें हम निर्जीव कहते हैं, ठीक है, उन्हें नॉन लिविंग थिंग्स कहते हैं। तो यहाँ पे एक लिस्ट दी है, list the things seen in the picture. ये जो एक पिक्चर दी है इसके अंदर में कुछ चीज़ें दी है, उनकी लिस्ट बनाना है हमें। Say whether they are living और नॉन लिविंग थिंग्स। तो इनमें से लिविंग थिंग्स कौन सी है और नॉन लिविंग थिंग्स कौन सी है, उनको आपको एक एक्टिविटी दी है जो आपको सॉल्व करना है। जैसे कि यहाँ पे लिविंग थिंग्स मैं थोड़े से बता देता हूँ। जैसे कि यहाँ पे ये बॉय लिविंग थिंग है, ये गर्ल है लिविंग थिंग, उसके बाद में ये जो हेन है ये भी लिविंग थिंग है, ये जो उसके बच्चे है ये भी लिविंग थिंग है, ये डॉग भी लिविंग थिंग है, ये पेड़ भी लिविंग थिंग है। अब नॉन लिविंग थिंग की लिस्ट में क्या लिखना है, ये लैम्प आ गया नॉन लिविंग थिंग, ये, ये फ़ैन आ गया, ये हाउस आ गया, ठीक है, ये बकेट आ गया, ये फुटबॉल आ गया, ये काइट आ गया, ठीक है, ये सब एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ये सब ये नॉन लिविंग थिंग्स में आ गए। और लिविंग थिंग्स में ये बर्ड्स भी आ जाते हैं, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे दिया है characteristics of living things. Living things के कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, ठीक है, तो वो भी देखते हैं। There are many kinds of plants and animal around us. हमारे आसपास में बहुत तरह तरह के अलग अलग तरीके के प्लांट और एनिमल पाए जाते हैं। They show some similarities and some differences. उनमें कुछ समानताएं पाई जाती है और कुछ असमानताएं भी पाई जाती है। Yet with the help of certain features we can tell that they are all living things. इन कुछ फीचर्स की मदद से हम क्या बता सकते हैं कि वो लिविंग है या नॉन लिविंग है। This features are not seen in non living things. जो नॉन लिविंग थिंग्स में कुछ फीचर्स नहीं पाए जाते और कुछ फीचर, फीचर्स लिविंग थिंग्स में पाए जाते हैं, ठीक है। This features are not seen in the non living things. Such features are said to be the characteristics of living things. जो चीज़ें नॉन लिविंग थिंग्स में नहीं पाई जाती वो कैरेक्टरिस्टिक्स लिविंग थिंग्स में पाई जाती है, उससे हम उसको डिस्टिंग्विश करते हैं, ये बताता है। Let us study these characteristics. तो अभी हमें उन कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में जानना चाहिए जो लिविंग थिंग्स को नॉन लिविंग थिंग्स से अलग करती है। तो पहले यहाँ पे दिया है ग्रोथ। यहाँ पे एक क्वेश्चन पूछा है, what difference do we see between the young ones and the adults in the picture. ये जो पिक्चर दी है इसमें जो यंग वन है, जो जवान लोग हैं और अडल्ट जो लोग हैं, उनके बीच में क्या डिफरेंस दिखाई देता है उसे बताना है। जैसे यहाँ पे ग्रोथ हेडिंग दिया है। ग्रोथ मतलब यहाँ पे ये पिक्चर जो है ये दर्शाता है कि किस प्रकार से लिविंग थिंग्स का ग्रोथ होता है, उसको ये दर्शाता है। जैसे कि हम बचपन में छोटे होते हैं, ठीक है, उसके बाद में थोड़े उम्र के बाद में हम इस स्टेज में पहुंच जाते हैं, उसके बाद थोड़े और सालों के बाद हम अडल्ट हो जाते हैं और उसके और सालों के बाद हम बुजुर्ग हो जाते हैं। तो ये इस पिक्चर में दर्शाया गया है। A baby grows up to become a adult person. एक बेबी क्या होता है, पहले ग्रो होता है और अडल्ट बनता है। वुमन बन, और मैन जो भी है, ठीक है। During this period of its growth, उसके जो पीरियड होता है ग्रोथ का, उसमें the baby gain its height, ठीक है, जो बेबी है वो अपनी हाइट को गेन करता है, वेट को गेन करता है और स्ट्रेंथ को भी गेन करता है। In some manner, same manner all animals grow into adults in a certain period. उसी तरह से जैसे कि पहले हम बच्चे होते हैं तब हमारी कुछ कम हाइट होती है, फिर थोड़े दिनों के बाद हाइट बढ़ती है, वेट बढ़ता है, स्ट्रेंथ बढ़ता है, वैसे थोड़े और दिनों के बाद और से हाइट, वेट और स्ट्रेंथ, उसी तरह से हमारी जो ग्रोथ होती है वो बताया गया है। उसी तरह से बाकी के जो भी एनिमल्स होते हैं उनमें भी ग्रोथ होती है वेट, हाइट और स्ट्रेंथ के क्राइटेरिया को ध्यान में रखते हुए। Generally humans require 18 to 21 years for this growth. जो इंसान होते हैं उनको 18 से 21 साल की उम्र की ज़रूरत होती है ग्रोथ होने के लिए। उसके बाद में find out how long it takes for the young ones of hen, cows and dogs to grow into adults. उसके बाद में यहाँ पे एक एक्टिविटी दी है, इस एक्टिविटी को पढ़ लेते हैं। जैसे कि try this, tie a thread to the tip of a potted sapling. एक पौधा है इस गमले में, इस गमले के पौधे के जो टॉप पार्ट है उसके ऊपर में हमको एक थ्रेड को बांधना है। Keep the thread stretch and tie it to the peg और नेल अबो द प्लांट. और ये जो थ्रेड हमने बांधा इस पौधे के टॉप पार्ट पे, इसको अच्छे से कस के स्ट्रेच कर लेना है, ठीक है, खींच लेना है और उसको उस दूसरा उसका जो दूसरा एंड है एक स्टैंड को बांध देना है। उसके बाद में हमको ऑब्जर्व करना है 10 से लेके 15 दिनों तक कि इसके अंदर में क्या परिवर्तन आता है। तो हम देखते हैं कि what tell us that the plant has grow taller. In all plants it is mainly the width and height of stem that grows. तो ये जो प्लांट है इसकी जो विड्थ और हाइट बढ़ती है कुछ दिनों के बाद में, ये हमको इस बाजू वाले पिक्चर में दिखाई देता है। जैसे पहले गमले में एक प्लांट की हाइट समथिंग इतनी थी, कुछ दिनों के बाद में ये जो हमने स्टेज पार्ट करके रखा था थ्रेड का, वो लूज़ हो गया। उससे क्या पता लगता है कि ये जो प्लांट है उसकी हाइट कुछ बढ़ गई, उससे पता लगता है कि प्लांट की ग्रोथ होती है, ठीक है। उसके बाद में though all living things grow, animals grow only for a certain period, ठीक है। Plant on the other hand grow on a as a long as they live. जो एनिमल्स होते हैं उनकी जो ग्रोथ है कुछ पीरियड तक होती है, उसके बाद में उनकी ग्रोथ थोड़ी रुक जाती है, ऐसा बताता है, ठीक है। और जो एनिम और जो प्लांट्स होते हैं उनकी जो ग्रोथ है उनके ज़िंदगी भर उनकी ग्रोथ होती रहती है, ये भी यहाँ से पता लगता है। The growth of living things occurs from within the body, which means that growth occurs in all parts of body. तो जो ग्रोथ होती है लिविंग थिंग्स के अंदर में उसके सभी पार्ट्स में होती है। उसके बाद में यहाँ पे दिया है food is necessary for growth. जो हमारी जो ग्रोथ होती है, ठीक है, उसके लिए फूड बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। जैसे कि यहाँ पे लिखा है plant make their own food in sunlight. जो पौधे होते हैं वो अपना जो खाना बनाते हैं सनलाइट की उपस्थिति में बनाते हैं। Plant produce food from water, जो प्लांट होते हैं वो अपना जो खाना है पानी की मदद से तैयार करते हैं, न्यूट्रिएंट्स की मदद से तैयार करते हैं जो कि सॉइल में मौजूद होते हैं, और साथ ही साथ कार्बन डाइऑक्साइड का भी यूज़ करते हैं जो हवा में मौजूद होता है, जो हम रिलीज़ करते हैं। जब हम कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज़ करते हैं तो प्लांट उसको अब्सॉर्ब कर लेते हैं और उसी के साथ साथ न्यूट्रिएंट्स वो लोग ये रेट मट्टी में से न्यूट्रिएंट्स भी लेते हैं और साथ साथ ये सनलाइट, ये तीनों को मिला के वो प्लांट क्या करते हैं, अपना फूड बनाते हैं क्लोरोफिल की मदद से। वही यहाँ पे लिखा है this process takes place in the leaves of plant. और ये जो खाना बनाने की जो प्रोसेस है प्लांट की उसके पत्तों पत्तियों में होती है। It is brought about in presence of sunlight, और वो सनलाइट सनलाइट के प्रेजेंस में होती है with the help of the chlorophyll. और ये जो पौधे होते हैं इनके अंदर में एक क्लोरोफिल नाम का एक पिगमेंट होता है जिसके वजह से ये हरे कलर के दिखते हैं और वो क्लोरोफिल के मदद से ही इनका खाना बनाने का प्रोसेस होता है। उसके बाद में this process of food production is called photosynthesis. और ये जो पूरा प्रोसेस है कार्बन डाइऑक्साइड लेके, वाटर न्यूट्रिएंट्स लेके, सनलाइट लेके खाना बनाने का जो पूरा प्रोसेस है क्लोरोफिल की मदद से, इस पूरे प्रोसेस को अपन बोलते हैं photosynthesis. During this process plant give out oxygen. अब ये जो प्रोसेस हो रहा है खाना बनाने का, फूड प्रोडक्शन का, प्लांट के अंदर में उस प्रोसेस में ये एक ऑक्सीजन को रिमूव करते हैं, अपने खुद में से रिलीज़ करते हैं और वो ऑक्सीजन हम लोग सांस के रूप में अब्सॉर्ब करते हैं, ठीक है, सांस के रूप में यूज़ करते हैं, ठीक है, हम इनहेल करते हैं ऑक्सीजन को, ठीक है। जो हम कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं वो प्लांट यूज़ कर लेते हैं फूड बनाने के लिए और उनके द्वारा जो ऑक्सीजन छोड़ा जाता है उसको हम यूज़ करते हैं इनहेलेशन के लिए, ठीक है। उसके बाद में plant appear mainly green in colour, जो प्लांट होते हैं वो ग्रीन कलर के मेनली दिखाई देते हैं, क्यों? क्योंकि अंदर उनके अंदर में क्लोरोफिल नाम का एक पिगमेंट पाया जाता है। एनिमल्स क्या करते हैं, एनिमल्स के पास में क्लोरोफिल मौजूद नहीं होता है, ठीक है। जो क्लोरोफिल की बात किए थे हमने अभी, वो जो क्लोरोफिल होता है वो उसको ग्रीन पिगमेंट के नाम से जाना जाता है, जो कि प्लांट के अंदर में होता है। उसी के वजह से जो प्लांट जो और जो पेड़ पौधे होते हैं वो हरे कलर के दिखाई देते हैं, लेकिन जो एनिमल होते हैं वो हरे कलर के दिखाई देते हैं क्या? नहीं। इससे क्या पता लगता है कि जो एनिमल्स होते हैं उनके अंदर में क्लोरोफिल मौजूद नहीं होता है, वो केवल प्लांट्स के अंदर में मौजूद होता है। They do not produce their own food. और जो क्लोरोफिल किस लिए मौजूद होता है प्लांट में, वो उनको हरा कलर भी देता है और उसके साथ साथ उनको खाना बनाने में भी मदद करता है। लेकिन एनिमल के अंदर में मौजूद ही नहीं होता है, तो उनको उनके खाना बनाने के लिए मदद तो होगी ही नहीं ऑब्वियसली, ठीक है। They do not produce their own food, इसलिए जो एनिमल होते हैं उनके वो खुद का खाना खुद नहीं बना सकते। दे सर्च फॉर फूड, वो खुद का खाना ढूंढते हैं ना कि बनाते हैं। जबकि एनिमल्स, जबकि जो प्लांट्स होते हैं, प्लांट्स खुद का खाना खुद बनाते हैं, ठीक है। उसके बाद में animals such as goat, sheep, horses eat grass, ठीक है। जो जैसे एनिमल होते हैं गोट, शीप, हॉर्स, ये क्या करते हैं, घास को खाती है। और जैसे जैसे कि जो वाइल्ड एनिमल्स होते हैं, जंगली प्राणी होते हैं, जैसे कि टाइगर, लायन, वो क्या करते हैं, दूसरों को, दूसरे जानवरों का शिकार करते हैं और उनको खाकर वो अपना पेट भरते हैं। उसके बाद में देखते हैं रेस्पिरेशन के बारे में। यहाँ पे जो हेडिंग दी है रेस्पिरेशन, इसमें एक थोड़ी छोटी सी एक्टिविटी दी है दो क्वेश्चंस में। फर्स्ट क्वेश्चन पूछता है hold your hand, hold your hand in front of your nose. हमें क्या करना है, अपना जो हाथ है अपने नाक के पास में रखना है। और keep your hand on your chest, what do you feel. तो हम जब हम अपना जो हाथ है, हैंड है, अपने नाक के पास जब रखेंगे तो उससे हमें क्या पता लगेगा कि जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस है हमारे नाक के द्वारा कंटिन्यूसली बाहर निकल रही है और ऑक्सीजन अंदर हो रहा है, ठीक है। और उसके बाद में जब हम अपना जो हैंड है अपने चेस्ट के ऊपर रखेंगे तो हमें अपनी हार्ट बीट महसूस होगी, ठीक है। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन पूछता है if we observe a sleeping dog, जब हम ऑब्जर्व करते देखते हैं कि एक कुत्ता सो रहा है तो उसका जो पेट होता है, मूवमेंट ऑफ इट्स बेली, उसका जो पेट होता है तो उससे हमें क्या पता लगता है, तो उससे हमें ये पता लगता है कि उसका जो पेट है वो कंटिन्यूसली अप एंड डाउन हो रहा है। उससे क्या पता लगता है कि उसकी जो साँसें है वो कंटिन्यूसली इनहेल कर रहा है और एक्सहेल कर रहा है, ठीक है, ऑक्सीजन ले रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ रहा है, यही पता लगता है। उसके बाद में living things need oxygen in order to live, ठीक है, जो लिविंग थिंग्स होती है उनको क्या ज़रूरत होती है, ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है जिंदा रहने के लिए, लिव करने, लाइव कर, लिव करने के लिए, ठीक है। उसके बाद में inhaling oxygen and exhaling the carbon dioxide. Inhaling मतलब किसी भी गैस को अंदर लेना, ठीक है, इनहेल करना मीन्स अंदर लेना बॉडी के, और एक्सहेल करना मीन्स बॉडी के बाहर फेंक देना, ठीक है। जब हम इनहेलिंग करते हैं ऑक्सीजन को और एक्सहेलिंग करते हैं कार्बन डाइऑक्साइड को, formed in the body due to the use of oxygen is called respiration. तो रेस्पिरेशन किसे कहा जाता है, inhalation of oxygen and exhalation of carbon dioxide. ये जो प्रोसेस है इनहेल और एक्सहेल करने का, इसी प्रोसेस को हम रेस्पिरेशन कहते हैं, ठीक है। तो ये डेफिनेशन होगी रेस्पिरेशन की। अगर से रेस्पिरेशन की डेफिनेशन चाहे तो यहाँ से ये टिक कर लेना, ठीक है। उसके बाद में animals such as fish, animals जैसे कि फिश, मछलियाँ, स्नेक, सांप, माउस, चूहे etcetera have specific organs for respiration. तो जैसे जैसे एनिमल्स अलग अलग होंगे उनके जो रेस्पिरेशन के ऑर्गन्स भी मौजूद होते हैं उनके अंदर में। On the other hand plants respire by means of microscopic pores on their stems and leaves. लेकिन जो पेड़ पौधे होते हैं उनके पास में कुछ ऑर्गन्स होते हैं क्या रेस्पिरेशन करने के लिए, उनके पास नाक वगैरह होता है, नोज होता है, नहीं होता है। तो उनके अंदर में जो रेस्पिरेशन करने के लिए माइक्रोस्कोपिक छोटे छोटे पोर्स मौजूद होते हैं, ठीक है। जैसे कि ये जो दिख रहा है ना पिक्चर में, यहाँ पे माइक्रोस्कोपिक छोटे छोटे पोर्स होते हैं, ठीक है। वो माइक्रोस्कोपिक पोर्स मतलब छोटे छोटे छेद होते हैं प्लांट्स के पत्तों के अंदर में, उसके द्वारा वो क्या करते हैं, अपना रेस्पिरेशन करते हैं, ऑक्सीजन को छोड़ते हैं वो और कार्बन डाइऑक्साइड को लेते हैं। जबकि जो बाकी के एनिमल्स होते हैं वो कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ते हैं और ऑक्सीजन को लेते हैं, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पे बताया, उसके बाद में साइड में यहाँ पे एक फिश का भी फोटो है। फिश के फोटो में क्या है, गिल्स लिखा है। तो ये जो फिश होते हैं ये गिल्स के द्वारा रेस्पायर करते हैं, और जो ह्यूमन बींग्स होते हैं वो किससे रेस्पिरेशन करते हैं, एक्सहेल और इनहेल नोज के द्वारा करते हैं। तो डिफरेंट डिफरेंट लिविंग ऑर्गेनिजम्स के अंदर में डिफरेंट डिफरेंट टाइप के रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स मौजूद होते हैं, इससे हमें ये पता चलता है। उसके बाद में देखते हैं एक्सक्रीशन मतलब क्या होता है। एक्सक्रीशन मतलब क्या होता है, वेस्ट सब्सटेंस को जब हम अपने बॉडी के अंदर में जो वेस्ट प्रोडक्ट बनते हैं उसको जब आप अपने बॉडी के बाहर फेंक देते हैं, उस जो प्रोसेस को बोला जाता है एक्सक्रीशन। और जो वो जो सब्सटेंस होते हैं उनको बोला जाता है एक्सक्रीटा, ठीक है। तो ये यहाँ पे यही लिखा है, waste substances are form during the many processes that takes place in body of animal. Animal के बॉडी में बहुत सारे प्रोसेसेस होते हैं, उसमें कुछ वेस्ट सब्सटेंसेस तैयार होते हैं, तो उन वेस्ट सब्सटेंसेस को एक्सक्रीटा बोलते हैं और उनको बाहर निकालने का जो प्रोसेस है उसको बोलते हैं excretion. Animal have specific organs for excretion. जैसे एनिमल्स के पास रेस्पिरेशन के लिए रेस्पिरेशन के लिए रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स थे, उसी तरह से एक्सक्रीशन के लिए एक्सक्रीटरी भी ऑर्गन मौजूद होते हैं। जैसे कि प्लांट्स टू एक्सक्रीट, पौधे भी एक्सक्रीट करते हैं, मतलब पौधे भी अपना जो वेस्ट प्रोडक्ट है बाहर फेंकते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल दिए, जैसे कि पौधों में सम प्लांट्स शीड लीव्स, कुछ सीज़न में देखा ही होगा कि कुछ सीज़न में कुछ प्लांट क्या करते हैं, खुद के पत्तों को झड़ा देते हैं, ठीक है। तो उसमें क्या होता है, उनके जो बॉडी के अंदर में जो भी वेस्ट प्रोडक्ट था उन पत्तों के साथ में वो भी बाहर निकल जाता है। उसके बाद में waste substances stored in the leaves of plants, जो वेस्ट सब्सटेंसेस होता है प्लांट के केस में उसके पत्तों के अंदर में स्टोर्ड होता है, are shed along with the leaves, और वो उनके साथ बाहर निकल जाता है। उसके बाद में नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पे एक एक्टिविटी दी है। इस एक्टिविटी में बोला है take a transparent plastic bag, एक प्लास्टिक के आर पर देखी जाने वाली बैग लेना है हमको। उसके बाद में tie it over a leaf, एक पत्ते के ऊपर में उसको कवर कर लेना है of a plant as shown in the picture. जैसे कि ये एक लड़की इसमें क्या कर रही है, ये जो पौधा है इसके एक पत्ते के ऊपर में प्लास्टिक की बैग को इसने पूरी तरह से कवर कर दिया। ऑब्जर्व करना है उसको फिर six to seven hours, six छः से लेके सात घंटे के लिए, छः से सात घंटे के लिए उसको क्या करना है, हमको ऑब्जर्व करना है। व्हाट डू यू सी, तो हमें इससे क्या दिखता है, droplets of water collect on the inside of the bag. जो थोड़े छः से सात घंटे के बाद में क्या पता चलेगा कि जो वो जो प्लांट था उसके अंदर में से ड्रॉपलेट निकलेंगे और वो बैग के ऊपर में जमा हो जाएंगे। It means that plant excrete the water in the form of water vapour. तो इससे हमें क्या पता चलता है कि जो प्लांट होते हैं वो खुद का जो वाटर है उसको एक्सक्रीट करते हैं, ठीक है, in the form of vapours, vapours के फॉर्म में। उसके बाद में ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं, अब यहाँ पे आते हैं responsiveness to stimuli and movement. Living things act in various ways when responding to a stimulus. If you suddenly enter a cow shed, the cows and buffalo stand up. अगर से आप सडनली काउ शेड के अंदर में एंटर करते हैं तो जो काउज और बफेलो होते हैं सडनली स्टैंड अप हो जाते हैं, खड़े हो जाते हैं। Being to move, one और two may even start moving. These are all movements, उस उन्हें हम मूवमेंट कहेंगे। उसके बाद में a creeper planted in the courtyard leans toward a support. एक क्रीपर जो प्लांटेड होता है कोर्टयार्ड में वो कि, किस साइड में लीन करता है, सपोर्ट के तरफ में लीन करता है। A potted plant placed in a window grows toward sunlight. Sunlight और जो गमले के अंदर में जो प्लांट होते हैं वो सनलाइट के तरफ में ही ग्रो करते हैं। It means that plants to show movement. उससे क्या पता चलता है कि जो प्लांट होते, होते हैं उनके अंदर में मूवमेंट पाई जाती है। Living things move of their own accord. The movement और the change taking place in a living thing at such a time is their response to a stimulus. तो ये उनका स्टिमुलस को रिस्पॉन्स होता है, ठीक है। An event that occurs in our surroundings is a stimulus. The ability of living things to respond to stimulus is called their responsiveness to stimuli. उनकी जो एबिलिटी होती है एनिमल्स की, लिविंग थिंग्स की स्टिमुलस को रिस्पॉन्स करने की, उसको हम, हम स्टिमुलाई कहेंगे, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट टॉपिक है इंपॉर्टेंट, रिप्रोडक्शन क्या होता है वो देखते हैं। अब रिप्रोडक्शन मतलब होता है जब एक लिविंग थिंग खुद के द्वारा दूसरा नया लिविंग थिंग को जब प्रोड्यूस करता है, उस प्रोसेस को हम रिप्रोडक्शन कहते हैं। अब यहाँ पे पढ़ते हैं living things produce other living things like themselves, ठीक है। तो ये वो, मैंने जो बताया वही आप लिखा है कि लिविंग थिंग्स प्रोड्यूस करते हैं नए लिविंग थिंग्स को उन्हीं की तरह, उस प्रोसेस को बोलेंगे reproduction. Some animals give birth to their young one, जैसे कि कुछ जानवर क्या करते हैं, जन्म देते हैं उनके बच्चों को। सम ले एग्स, कुछ जानवर क्या करते हैं, अंडे देते हैं। Their young ones hatch out of the eggs, और उनके जो बच्चे वो अंडे, अंडों से बाहर आते हैं। New plants are produce from the seeds. उसी तरह से जो प्लांट के केस में क्या होता है, जो सीड होते हैं, सीड के द्वारा क्या होता है, नया प्लांट तैयार होता है। स्टेम्स से भी कुछ प्लांट्स तैयार होते हैं, लीव्स से भी प्लांट तैयार होते हैं, ठीक है। The process by which a living thing generates a new living thing like itself is called reproduction और प्रोक्रिएशन। तो रिप्रोडक्शन के कितने नाम हो गए, दो नाम हो गए। रिप्रोडक्शन को हम क्या बोलेंगे, दूसरा नाम प्रोक्रिएशन। ऐसी प्रोसेस जिसके अंदर में लिविंग थिंग जनरेट करता है उसी की तरह नया लिविंग थिंग, उस प्रोसेस को हम क्या बोलेंगे, रिप्रोडक्शन या फिर प्रोक्रिएशन। और रिप्रोडक्शन भी क्या है, कैरेक्टरिस्टिक्स है लिविंग थिंग का। तो हम क्या देख रहे हैं, सभी कैरेक्टरिस्टिक्स देख रहे हैं लिविंग थिंग्स के, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट देखते हैं और definite life span. Life span के बारे में एक छोटा सा यहाँ पे पैराग्राफ है। At a certain stage of life, life के कुछ सर्टन स्टेज के ऊपर में living things become capable of reproduction. Life के कुछ पर्टिकुलर स्टेज के ऊपर में क्या हो, हो जाता है, जो लिविंग थिंग्स होते हैं वो रिप्रोडक्शन करने के लिए, खुद से नया वाला बनाने के लिए कैपेबल हो जाते हैं। Later on in life reproduction stage their organs becomes weak, और कुछ सालों के बाद में वो क्या होते हैं, उनके जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स हो जाते हैं वो वीक हो जाते हैं। And still later their life comes to end, और कुछ सालों के बाद उनकी जो लाइफ है वो एंड पे आ जाती है। In other word living things die, मतलब लिविंग थिंग्स सबसे पहले क्या होते हैं, बच्चे होते हैं, ठीक है, यंग वंस होते हैं। उसके बाद में कुछ एज, कुछ एज के बाद में उनके अंदर में रिप्रोडक्शन की पावर आ जाती है, उससे वो क्या करते हैं, अपने यंग वंस को जनरेट करते हैं। और उसके बाद में उनके जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स हो जाते हैं वो क्या होते हैं, उनके वीक हो जाते हैं और उसके बाद में वो डाई हो जाते हैं। जैसे यहाँ पे एक यहाँ पे एक एनिमल दिया है फोटो में, ठीक है, ये कुछ एज के बाद में क्या हुआ, बड़ा हुआ, ठीक है, उससे क्या हो गया, उसके अंदर के जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स है वो डेवलप हुए, उसके बाद में उससे यंग वंस डेवलप हुआ, यहाँ पे दिख ही रहा है, ठीक है। उसके बाद में क्या हुआ, वो थोड़ा सा बड़ा और बड़ा हुआ, उसके बाद में वो बूढ़ा हो गया, ठीक है। तो इससे क्या पता लगता है कि जो लिविंग थिंग्स है वो रिप्रोडक्शन उनका जो होता है वो कुछ समय के लिए होता है। The life span and different of different animals and plants are different. और जो लाइफ स्पैन होता है, जो लाइफ होती है अलग अलग प्लांट की अलग अलग होती है। For example the life span of dog is about twelve to eighteen years. For example क्या दिया है, जो डॉग होता है, जो कुत्ते होते हैं, उनकी जो लाइफ होती है बारह से लेकर अठारह साल की होती है। While the ostrich lives for fifty years, जबकि जो ऑस्ट्रिच नाम का जो प्राणी है उसकी जो लाइफ है वो पचास साल तक की होती है। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन दिया है, डू you know, क्या आपको पता है the life span of a giant turtle, जो बड़े बड़े जो कछुए होते हैं उनका जो लाइफ स्पैन होता है, उनकी जो लाइफ होती है, found on the Galapagos island in South America is about 170 years. तो ये जो फोटो में दिख रहा है ये कछुआ, इसकी जो लाइफ स्पैन है, जो कि जायंट टर्टल मतलब बहुत बड़ा कछुआ है, जो कहाँ पे पाया गया, Galapagos island in South America, 170 years तक की इसकी लाइफ स्पैन है। On the other hand the life span of the mayfly ranges from one hour to 24 hours. और साइड वाले जो पिक्चर में जो जो दिख रहा है लाइफ स्पैन मे फ्लाई का, जो एक आवर से लेके 24 आवर्स तक इसका लाइफ स्पैन एग्जिस्ट कर सकता है। उसके बाद में यहाँ पे यहाँ पे एक क्वेश्चन पूछा है, observe honeycomb and a wall. ये जो हनीकॉम्ब है, ठीक है, उसको और ये जो वॉल है इसको ऑब्जर्व करना है। What are they made of, ये किस किन कैसे बने हैं, ठीक है। You may have seen the small compartment of a honeycomb. आपको यहाँ पे पिक्चर में दिख रहा होगा कि जो हनीकॉम्ब है ये छोटे-छोटे कंपार्टमेंट से मिलकर बना है। उसी तरह से ये जो वॉल है छोटे-छोटे ब्रिक्स से मिलकर बना है। These compartment are joint together to form a honeycomb. और ये जो कंपार्टमेंट है उनसे क्या बन, छोटे-छोटे कंपार्टमेंट वन टू थ्री फोर ऐसे बहुत सारे मिलकर क्या बना है, ये हनीकॉम्ब बना है। उसी तरह से जो वॉल के अंदर में जो छोटे-छोटे ब्रिक्स है, ये ब्रिक्स बहुत सारे ब्रिक्स मिलकर क्या बना है, ये वॉल बना है। तो इससे क्या पता लगता है, to construct a wall we firmly join the bricks together. ये अ सेल्यूलर स्ट्रक्चर, ठीक है, ये असेल्यूलर स्ट्रक्चर में क्या बताया गया है कि जैसे हमने यहाँ पे देखा हनीकॉम्ब का एग्जांपल और जो वॉल का एग्जांपल, ये छोटे-छोटे कंपार्टमेंट से मिलके बने थे। उसी तरह से जो सेल्यूलर स्ट्रक्चर होता है उसके अंदर में लिविंग थिंग्स जो होते हैं, लिविंग थिंग्स के अंदर में भी छोटे-छोटे सेल्स मौजूद होते हैं जिनके द्वारा वो बड़ा सा लिविंग थिंग्स तैयार होता है। All the actions and processes in the bodies of living things are brought about with the help of this microscopic cells. और जो भी लिविंग थिंग्स होते हैं उनके अंदर में छोटे-छोटे सेल्स होते हैं, उनके द्वारा लिविंग थिंग्स तैयार होते हैं। और जो लाइफ का छोटा सा जो सबसे छोटा जो यूनिट होता है उसे हम क्या कहते हैं, सेल कहते हैं। जो लिविंग थिंग्स होते हैं वो किससे बने होते हैं, सेल से मिलके बने होते हैं। लेकिन जो ये वॉल है ये ब्रिक्स से मिलकर बनी, वैसे ये हनीकॉम्ब जो है ये छोटे-छोटे कंपार्टमेंट से मिलकर बना है, ठीक है। उसके बाद में Some living things are made up of single cell, कुछ लिविंग थिंग्स सिंगल सेल से बने होते हैं। These are called unicellular organism. और सिंगल सेल जिनमें होता है उनको क्या बोलेंगे हम, unicellular organism. On the other hand the living things that are made up of cells are called multicellular organism. लेकिन जो लिविंग थिंग्स मेनी सेल से बने होते हैं, बहुत सारे सेलों से बने होते हैं, उन्हें कहते हैं मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म। ऐसे जो, ऐसे जो लिविंग थिंग्स है जिनके अंदर में केवल एक सेल होती है उन्हें हम कहते हैं यूनिसेलुलर, और जिनमें बहुत सारी सेलें होती है उन्हें हम कैसे कहते हैं multicellular. The amoeba and the some other micro organisms are unicellular. ये जो पिक्चर है इसमें जो अमी-, अमीबा दिख रहा है ये यूनिसेलुलर है, मतलब इसके अंदर में एक ही सेल मौजूद होती है। और जो कुछ other micro organisms are unicellular, while the man, cow, mouse, cockroach, elephant, banyan tree and the onion plant etcetera are multicellular organism. और ये जो मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म के यहाँ पे एग्जाम्पल दिए। All the characteristics of living things are seen in every cell of the living thing whether it is unicellular और मल्टीसेलुलर। उसके बाद में या जो पॉइंट लिखा है cellular structure is the main characteristics of living things. Living things का एक मेन कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, सेलुलर स्ट्रक्चर। तो सभी लिविंग थिंग्स किससे मिलकर बने हैं, सेल से मिलकर बने हैं, ठीक है। Even though the number of cells में वैरी, लेकिन उनके जो सेल्स की जो संख्या होती है वो भले ही वैरी कर सकती है, लेकिन सभी लिविंग थिंग्स में सेल मौजूद होते हैं, ठीक है। उसके बाद में यूजफुल लिविंग थिंग्स, ठीक है। अभी जो यूजफुल लिविंग थिंग्स ये हेडिंग है इसको हम देखते हैं। Plants are used for household, जो प्लांट्स होते हैं हाउस होल्ड के लिए यूज़ किए जाते हैं, as a well as, as well as industrial purpose. Plants are used for household as well as industrial purpose. Household के लिए और इंडस्ट्रियल पर्पस के लिए भी प्लांट का यूज़ किया जाता है। फॉर एग्जांपल फिन्यूग्रीक जिसको हम मेथी कहते हैं, पोटैटो, ऑकरा, ऑकरा को भिंडी कहते हैं, apple, banana are used as a food. ये सभी क्या है, फूड वाले प्लांट है। वाइल वसाका जिसको एड्यूलसा कहा जाता है, हिराडा, हिरडा, बेहडा, asparagus are used as medicine. तो जो प्लांट होते हैं उनके अलग-अलग यूज़ यहाँ पे बताया गया। यूजफुल लिविंग थिंग्स मतलब पहले प्लांट के बारे में यूज़ बताया गया, जैसे कि कुछ प्लांट हाउस होल्ड के लिए यूज़ किए जाते हैं और कुछ इंडस्ट्रियल पर्पज़ के लिए यूज़ किए जाते हैं। जो प्लांट हाउस होल्ड के लिए यूज़ किए जाते हैं उनके यहाँ एग्जाम्पल है जो खाने योग्य है, और यहाँ पे मेडिसिनल प्लांट्स के बारे में भी बताया गया है। उसके बाद में आते हैं एनिमल्स के बारे में। Animals are also useful to us, जैसे कि प्लांट यूजफुल है इंसानों के, अ, के लिए, वैसे एनिमल्स भी यूजफुल है। जैसे कि dog, cat, cow, buffalo are kept for domestic uses. इन सबको हम क्या करते हैं, घरगुती यूज़ के लिए यूज़ करते हैं। लेकिन जो fish, sheep, fowl are used as a food, इनको हम फूड के लिए यूज़ करते हैं। While animals like horses, oxen, camel prove useful in various occupations, इनको अलग-अलग तरीके के लिए हम यूज़ किया जाता है, ठीक है। The earthworm is very useful in agriculture. उसी तरह से जो अर्थवर्म होता है उसको हम क्या करते हैं, खेती के इसमें यूज़ करते हैं। उसके बाद मैंने क्या, हार्मफुल लिविंग थिंग्स। अब यहाँ पे क्या देखिए ऊपर में हमने यूजफुल लिविंग थिंग्स, जो लिविंग थिंग्स हमारे यूज़ के लिए यूज़ में आते हैं, उन्हें हम देखें। अब उसके बाद हार्मफुल, मतलब जो हमारे हार्मफुल है हमारे लिए, ठीक है, उनको अब देखेंगे। कुछ animals, some animals and plants around us are harmful to man. कुछ एनिमल्स और प्लांट्स क्या होते हैं हमारे जो आसपास में मौजूद होते हैं, वो क्या होते हैं हमारे इंसानों के लिए हार्मफुल भी होते हैं। For example mosquito and fly spread diseases, जो मच्छर और मक्खियाँ होती है वो क्या करती है, बीमारियों को फैलाती है। कॉकरोच, माइस, रैट, ये क्या करते हैं, डिस्ट्रॉय करते हैं हमारे फूड को। Lice, ticks also spread diseases, जो लाइस और टिक्स होते हैं ये क्या करते हैं, बीमारियों को फैलाते हैं। The bites of some poisonous lizards, spiders, snakes and scorpions can even cause death. लेकिन जो पॉइजनस लिजार्ड होता है, स्पाइडर होता है, स्नेक होता है, स्कॉर्पियन, इनका जो बाइट होता है वो हमको क्या डेथ भी कॉज कर सकता है। If wild elephants enter human settlement, अगर से जंगली हाथी इंसानी बस्ती में आ जाते हैं तो they cause a lot of destruction, उससे क्या हो सकता है, लॉट ऑफ डिस्ट्रक्शन, तबाही हो सकती है। Some plants too can be harmful, कुछ प्लांट भी हार्मफुल होते हैं जिस तरह से एनिमल हार्मफुल है। As for example the dodder, parthenium and other weeds, ये सब हार्मफुल प्लांट्स के नाम है। उसके बाद में आते हैं pods of the nettle, colocasia leaves cause itching, ये जो प्लांट है इनसे क्या होता है, खुजली होती है, इचिंग होती है। Plants like oleander, lantana have strong odours, इनका जो सुगंध होता है वो स्ट्रॉन्ग होता है। The dhatura plant is a poisonous, जो धतूरा का जो पौधा होता है वो, वो क्या होता है, पॉइजनस होता है, ठीक है। Uncontrolled growth of fungi and algae in a water pollutes drinking water, जो अनकंट्रोल जो ग्रोथ है फंगी की और अलगी की पानी के अंदर में, वो क्या करती है, पीने के पानी को पोल्यूट कर देती है। And may cause spread of disease, उससे क्या होगी, बीमारियां फैलेगी, ठीक है। उसके बाद में देखते हैं वाइल्ड एनिमल्स के बारे में। जो वाइल्ड एनिमल्स है, वाइल्ड एनिमल्स में सबसे पहले wild, wild animals that hunt other animals for food are called predators. जो प्रीडेटर्स की नहीं कहा जाता है, ऐसे जंगली प्राणी जो दूसरे जानवरों को हंट करते, शिकार करते खाने के लिए, ठीक है, उनके हम प्रीडेटर कहते हैं। प्रीडेटर्स के एग्जाम्पल क्या है, टाइगर है, लायन है, वुल्फ्स है, लेपर्ड्स है, ठीक है, ये सब प्रीडेटर्स के एग्जाम्पल है। Sometimes due to deforestation, deforestation मतलब क्या होता है, जंगलों की कटाई होता है। Some animals enter human settlements, human settlements में क्या हो गए, जंगल जब ज़्यादा मात्रा में काटे जाएंगे तो कुछ एनिमल्स क्या हो गए, इंसानी बस्ती में आएंगे, ठीक है, in search of food, food की सर्च में आएंगे। And may kill domestic animals और पीपल, और क्या करेंगे वो डोमेस्टिक एनिमल्स को और इंसानों को खाएंगे या फिर उनको किल करेंगे, ठीक है। ये वाइल्ड एनिमल्स के बारे में यहाँ पे दिया है। उसके बाद में दोस्तों इस चैप्टर में हमने जो कुछ भी सीखा उसका यहाँ पे एक शॉर्ट समरी देख लेते हैं, व्हाट वी लर्नड में। फर्स्ट पॉइंट है इसमें हमने जो देखा था, पहले ग्रोथ देखा था, उसके बाद में रेस्पिरेशन के बारे में हमने पढ़ा, एक्सक्रीशन क्या होता है उसके बारे में पढ़ा, रिप्रोडक्शन के बारे में पढ़ा, रिस्पॉन्सिवनेस टू स्टिम्युलाई के बारे में पढ़ा, मूवमेंट के बारे में पढ़ा, और डेफिनाइट लाइफ स्पैन क्या होता है उसको भी बारे में देखा हमने, सेलुलर स्ट्रक्चर क्या होता है, और ये सब क्या थे कैरेक्टरिस्टिक्स है लिविंग थिंग्स के, इन सभी को हमने देखा। उसके बाद में जो दूसरा पॉइंट है उसमें क्या लिखा है, animals grow for certain period of their life. Animal क्या करते हैं, कुछ पीरियड के लिए ग्रो करते हैं उनके लाइफ में, लेकिन जो प्लांट होते हैं वो क्या करते हैं, ग्रो करते हैं उन्हों वो जि, जितने दिन जिंदा रहते रहते हैं उतने दिन तक वो प्लांट ग्रो करते रहते हैं, ये हमने भी देखा। उसके बाद में क्या है third point, animals have specific organs for respiration. उसके बाद में हम रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स के बारे में हमने जो पढ़ा था वही यहाँ पे लिखा है, एनिमल्स के पास में कुछ स्पेसिफिक रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स होते हैं, लेकिन जो प्लांट होते हैं वो क्या करते हैं, रेस्पायर करते हैं माइक्रोस्कोपिक पोर्स के द्वारा on their leaves and stems. उनके जो पत्ते होते हैं और जो स्टेम्स होते हैं उसके अंदर में माइक्रोस्कोपिक छोटे छोटे पोर्स होते हैं, उनके द्वारा जो प्लांट होते हैं वो रेस्पायर करते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट पॉइंट है the process of eliminating waste products from the body is called excretion. Excretion के बारे में भी हमने पढ़ा था कि जो वेस्ट प्रोडक्ट होते हैं उनको एलिमिनेट करने की जो प्रोसेस होती है उसको अपन एक्सक्रीशन बोलते हैं। All living things have the ability of reproduce. फिर रिप्रोडक्शन के बारे में हमने देखा था, living things move because of their ability to respond to stimuli, ये भी देखा था। Plant show spontaneous movements but they can't leave their place and go elsewhere as animal do. लेकिन जो प्लांट होते हैं उनके अंदर में मूवमेंट तो होती है, लेकिन वो एक जगह से दूसरी जगह मूव नहीं कर सकते, वो जगह पे रहकर ही सन के दिशा में झुक जाएंगे, ठीक है। उसके साथ साथ अ, किसी सपोर्ट के साथ बढ़ना स्टार्ट करेंगे, ये सब उनमें मूवमेंट होता है, बट वो अपनी जगह को मूव नहीं कर सकते, ठीक है, जैसे एनिमल्स में होता है, वो भी हमने देखा था। Living things have a definite life span, जो लिविंग थिंग्स में लाइफ स्पैन डेफिनाइट होता है और एंड होता है ऑफ विच दे डाई, और उनका कुछ दिनों के बाद डाई भी हो जाता है, ये भी हमने देखा था। Many animals and plants are useful to us in our daily life, और बहुत सारे एनिमल्स ऐसे भी हैं जिनको हम यूज़ करते हैं डेली लाइफ में, और एनिमल्स के साथ साथ प्लांट का भी यूज़ हमने देखा था। उसके बाद some animals and plants can be harmful, और उनके हार्मफुलनेस को भी देखा था कि कुछ एनिमल्स और प्लांट हार्मफुल भी होते हैं। उसके बाद लास्ट पॉइंट यहाँ पे the smallest unit of living thing is the cell. और ये अभी हमने देखा था कि जो भी जीवन की उत्पत्ति है सेल से हुई है, सभी लिविंग थिंग्स के अंदर में जो सबसे छोटा जो पॉइंट होता है, जो पार्ट होता है, वो क्या होता है, सेल होता है, सभी सेल से मिलकर बने हुए, ये भी देखा था। तो दोस्तों ये जो चैप्टर है हमारा chapter number two the living world, ये अभी यहाँ पर कंप्लीट होता है। इसके बाद का जो भी नेक्स्ट टॉपिक रहेगा उसको हम जल्दी प्रोवाइड कर देंगे।